शीर किष्ण की उपदेश के अनुसार मनुश्य के उसके कर्मों या नुरूप ही फल मिलता है इसलिए परिणाप के बारे में सोचे बिना व्यक्ति को सिर्फ अपने कर्म पर ध्यान देना चीए इसलिए कहते हैं कर्म के जब फल की चंता मत कर अगर आपने जो कर्म कर रहे हैं वो अपने पूरी निष्टा भाव से करेंगे तो उसका फल निष्चंधी मिठा होगा इसलिए फल के चंता आप मत करें वो भगवान पर चोड़ दें बस आप कर्म पर ध्यान दें अपने कर्म को प्रधान रुखें बहुत सारे लोग यह सोचते हैं कि मैंने ये किया तो क् इस चीज़ पर अपना विश्मास बनेए और सिफ कर्म की जी